नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। केंद्रीय मंत्री और लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan ने एक निजी चैनल के कार्यक्रम में शिरकत की। इस दौरान उन्होंने खास बातचीत में जीरो से केंद्रीय मंत्री बनने तक के सफर के बारे में बताया है। उन्होंने ये भी बताया है कि वापस से पार्टी को संजोना और खुद को खड़ा करना बड़ा अनुभव रहा है। उन्होंने कहा कि पार्टी में उस समय टूट हुई, लेकिन सब संभल गया। अब मैं किसी से नहीं डरता। चिराग ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ नहीं होने पर भी उनसे मेरा रिश्ता नहीं बिगड़ा। पीएम नहीं होते तो शायद मैं कहीं नहीं होता। इसके साथ ही कंगना रनौत से मुलाकात पर भी chirag paswan ने बताया है। chirag paswan ने कहा है कि तीन साल पहले मेरी पार्टी में बड़ी टूट हुई, उन वर्षों में जिंदगी के बड़े अनुभव दिए। सरकार का हर हिस्सा महत्वपूर्ण है, इसके लिए मैं कार्य कर रहा हूं। डरता मैं किसी से नहीं हूं। चिराग ने कहा है कि मेरा रिश्ता प्रधानमंत्री जी से अटूट है। प्रधानमंत्री के साथ मेरा रिश्ता आखिरी सांस तक रहेगा। अपनी प्राथमिकताओं के साथ मैं समझौता नहीं करता, इसलिए सरकार के कदमों का विरोध किया है। कंगना रनौत से मुलाकात के बाद चल रहे कयासों पर chirag paswan ने बताया कि मुझे ये बड़ा कठिन लगता है, इससे बेहतर है कि सियासी चर्चा ही की जाए। यानी कंगना रनौत के बारे में जब चर्चा की गई तो वो बोलने से बचते हुए भी नजर आए इस इंटरव्यू में। chirag paswan ने आगे कहा कि जातियों की संख्या जानने के लिए जनगणना भी होनी चाहिए ताकि योजनाओं का लाभ उन तक पहुंच सके। जातीय आंकड़े योजनाओं के बजट आवंटन के लिए जरूरी है। आगामी बिहार के विधानसभा चुनाव में उन्होंने कहा कि मैं एनडीए का मजबूत हिस्सा हूं, बिहार में मिलकर लड़ेंगे। 2020 विधानसभा चुनाव की परिस्थितियां अलग थी। रैपिड फायर राउंड के दौरान chirag paswan ने कई सवालों के जवाब भी दिए हैं। राहुल गांधी के पीएम बनने के सवाल पर chirag paswan ने कहा कि वो पीएम नहीं बन सकेंगे। 2024 के अंत तक शादी को लेकर जब सवाल किया गया chirag paswan से तो उन्होंने कहा है कि इस साल नहीं होगी शादी। इंडिया गठबंधन का हिस्सा बनने को लेकर कहा कि एनडीए गठबंधन से अलग नहीं हो सकता मैं। 2025 में बिहार के डिप्टी सीएम या सीएम के रूप में देख सकते हैं। इस सवाल पर जो है chirag paswan ने कहा है कि अभी ऐसा कुछ नहीं है, nitish kumar के नेतृत्व में ही 2025 का विधानसभा चुनाव भी लड़ेंगे। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।